हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। Welcome to Meenakshi creative vlog. और सबसे पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर अभी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना। और मेरा आज नया दिन शुरू हो गया है, मतलब हम रक्षाबंधन का फेस्टिवल निकल चुका है और आज है नेक्स्ट डे। तो अभी मैं बज रहे हैं सुबह के छः और मैंने पूजा वगैरह कर ली है और बहुत सारा सामान डिस्टर्ब पड़ा है घर का और बहुत सारा काम भी पड़ा है। आज मैं उठी उसी टाइम थी जिस टाइम उठना था, छुट्टी थी, बट फिर भी जो है काम नहीं हो गया हुआ था, काफ़ी लेट हो गया था। तो अभी छः बज रहे थे और मैंने पूजा कर ली है। उसके बाद बहुत सारे कपड़े थे आयरन के, क्योंकि घूमने के बाद बहुत सारे कपड़े हो जाते हैं धुलने के बाद, फिर उनको धुलना और प्रेस करना वो तो एक अलग चीज़ हो गई, फिर उनको जगह पर रखना ये सबसे डिफ़िकल्ट टास्क होता है। तो अभी मैंने कर ली है आयरन, फिर इन सारे कपड़ों को लगाकर और सारा घर का काम निपटा के फिर मैं कहीं जाकर फ्री होंगी। और मुझे नहीं पसंद है बिल्कुल भी कि सामान ऐसे ही रखा रहे और मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर लूँ। अभी फ़िलहाल बस मैंने पूजा करने के बाद सिर्फ एक कप चाय ली है और मैं नाश्ता तभी खाऊंगी कुछ जब मेरा ये पूरा काम हो जाएगा, और नहीं तो मैं स्किप भी कर सकती हूँ आज नाश्ता जब तक मेरा काम ना हो। और इतना सारा ढेर लग गया था कपड़ों का, अब ये फिर अलग-अलग करके सबकी अलमीरा में अलग-अलग रख रही हूँ, क्योंकि फिर मुसीबत भी तो नहीं होती है बाद में ढूँढने पर, ढूँढने के लिए। और अगर एक ही जगह रख दो तो सब बड़ी मुश्किल हो जाती है फिर ढूंढ के किसी की शर्ट कहीं है, पैंट कहीं है, तो इसीलिए बिल्कुल प्रॉपर जगह पे रख देती हूँ मैं। और यही वो वजह है जिसकी वजह से मेरा काम बिल्कुल परफेक्ट रहता है, मतलब मेरा घर मेंटेन रहता है, ये बोल सकते हैं। हाँ, क्योंकि देखो घर सबको अपना प्यारा लगता है, जैसा भी मेरा घर है मुझे बहुत प्यारा लगता है, बट हाँ इसको मेंटेन रखना वो मेरा काम है। और मेरा घर मतलब बिल्कुल एकदम एक एक सामान जो है वो बिल्कुल मेंटेन रहता है। मैं कोशिश करती हूँ कि वो रहे सही जगह पर, कभी कभार ही जब बहुत ज़्यादा काम होता है तो ही रह जाता है, वरना कोशिश मैं पूरा करती हूँ करने की। और ये सेफ वगैरह में मेरी साड़ी वगैरह रखी थी, तो ये जो मैंने कल रक्षाबंधन पे साड़ी पहनी थी तो वो अभी एक ही बार वियर की है, तो वो मैं अभी नहीं धुलूंगी उसको। मैं साड़ी एक बार वियर करके नहीं धुलती हूँ, आप लोगों का पता नहीं कैसे करते हैं जो लेडीज़ हैं, बट मैं एक बार पहन के नहीं उसको, ड्राई क्लीन वाली जो होती है तो कम से कम उनको दो या तीन बार वेयर करती हूँ तब ड्राई क्लीन कराती हूँ। और घर जो हैंड वॉश वाली होती हैं तो उनको मैं कम से कम दो बार तो पहनती ही हूँ। और उसके बाद फिर मैंने लगा दिया है सारे घर में पोछा आयरन करने के बाद, और पोछा लगाया सारे में धुलाई उलाई की बाहर की तरफ, क्योंकि कल जाना है स्कूल, तो स्कूल में छः सात घंटे रहना पड़ता है। तो छः सात घंटे जब दिन के निकल जाते हैं ना, तो बाकी का जो टाइम रहता है वो पूरी तरह से डिवाइड रहता है, मतलब एकदम फिक्स रहता है कि इस समय ये काम होना है। और इधर मेरा हैंड टू हैंड पोछा लग रहा था, उधर मेरी मशीन भी चल रही थी।
तो मेरे कपड़े भी धुल गए हैं और आज दिन एकदम क्लियर है, आसमान एकदम क्लियर है, हवा भी तेज़ चल रही थी और बहुत गर्मी है, उमस है आज मौसम में। तो मैंने ये कपड़े नीचे नहीं डाले थे। कुछ तो मेरा ड्रायर मशीन का जो है वो कुछ पता नहीं क्यों कम चल रहा है तो पूरी अच्छे से ड्रायर भी नहीं होते कपड़े तो इसलिए मैंने धूप में भी डाल दिए हैं। और छुट्टी वाले दिन प्रॉब्लम नहीं होती है धूप में सुखाने की तो मैं कोशिश करती हूँ कि छुट्टी वाले दिन सारे कपड़ों को धूप लगा दूँ। अदरवाइज़ तो बरसात के मौसम में मैं नीचे ही डाल के जाती हूँ कपड़े, क्योंकि एकदम मौसम ख़राब हो जाता है, पता ही नहीं चलता है।
हेलो <laughs> अब धुल गए हैं मेरे कपड़े, नीचे झाड़ू पोछे का काम भी हो गया है। सुबह नाश्ते में मैंने ऐसे ही थोड़ा बहुत कुछ बना लिया था, मैगी बना ली थी, वही खा लिया मैंने। अभी तक नाश्ता भी नहीं किया है, सिर्फ एक कप चाय पी है। अभी बज गए हैं हैं साढ़े नौ, साढ़े नौ का टाइम हो गया और इतनी लेट मेरा काम कभी भी नहीं होता है। एक तो आज छुट्टी थी, ऊपर से बहुत सारा, एक तो घूमने घूम के ही आए थे तो बहुत सारे कपड़े हो गए थे, वो धुले हैं, आधे मैंने पहले ही धुल के रख दिए थे तो वो मैंने आयरन करके रखे हैं। और जो है अभी फ़िलहाल मैंने धो दिए हैं कपड़े, नीचे का भी और सारा काम हो गया है। बस अब मैं किचन में जाऊंगी और देखती हूँ दोपहर के लिए क्या तैयारी करती हूँ। और आज थोड़ा मन भी नहीं लग रहा है, एक तो सारी लड़कियाँ चली गई हैं तो घर हो गया है एकदम खाली। कल तो कितना मन लग रहा था, एक तो यहाँ भी बहुत मन लग रहा था और फिर मैं मैके भी गई थी। और कुछ लोग आज भी रक्षाबंधन मना रहे हैं, और बट हमारे यहाँ तो कल हो गई थी। तो उसके बाद जो है मन नहीं लग रहा है, अब ऐसा लग रहा है पता नहीं कब इकट्ठे होंगे सब, कब एक साथ बैठ के बातें करने को मिलेंगी। और बस यही डेली रूटीन मेरा, और देखती हूँ मैं और क्या करती हूँ। और बहुत लेट हो गया है वैसे तो काम, इस समय तो स्कूल में होते हैं, सारा काम हो ही जाता है, बट मैं उठी उसी टाइम थी, पता नहीं काम कितना ज़्यादा हो गया है कि काम ही निपटने पे नहीं आ रहा है। सारा लगा के रखा है सब सामान, प्रेस करने में इतनी इतना समय नहीं लगता है जितना संभाल कर चीज़ों को रखने में लगता है। तो चलिएगा, मिलते हैं थोड़ी देर में। और हाँ, अगर अभी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना। एंड जो इतना सारा आप प्यार दे रहे हैं, मेरी वीडियोस को वॉचिंग कर रहे हैं और मुझे बताते हैं जो मेरे ही हैं कि वीडियो अच्छी बना रहे हो, तो बड़ी खुशी लगती है। वैसे इतनी भी अच्छी नहीं बन रही है, कोशिश तो कर रही हूँ, पर वो थोड़ी सी तारीफ़ कर देते हैं तो बड़ी अच्छा लगता है। And thanks for watching everyone. खुश रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए।
और अब आ गई हूँ मैं अपनी किचन में और अभी लगभग बज रहे हैं साढ़े ग्यारह। और सबसे पहले मैंने फ्रिज खोल के देखा तो फ्रिज की कंडीशन क्या हो रही थी। फ्रिज भरा पड़ा था, कुछ तो स्वीट्स रखी हैं, कुछ फ्रूट्स रखे हैं नीचे, और ऊपर सारे बर्तनों में किसी में दूध वगैरह है, किसी में सब्जी है। तो सबसे पहले मैं करूँगी अपना ये फ्रिज खाली और इसको साफ़ करती हूँ और ये देखती हूँ कि क्या क्या बचा रखा है, उसी हिसाब से फिर दोपहर में कुछ बनाऊँगी।
क्योंकि दक्ष और काविंदर जी गए हैं अमरोहा, और अमरोहा वो किस लिए गए हैं? वो इसलिए गए हैं क्योंकि दक्ष बंधवाने गया है अपनी राखी। उसकी एक सिस्टर है, कभी मैं आपको बताऊंगी कि कौन है उसकी सिस्टर। तो वो गया है राखी बंधवाने के लिए। कल तो हम लोग बिज़ी थे, थोड़ा नहीं जा पाए, और उनके यहाँ रक्षाबंधन भी आज थी, तो वो गया है अपने पापा के साथ राखी बंधवाने के लिए। और मैं किचन में लग गई हूँ, इतने वो भी आ जाएंगे तो वो भी बता देंगे। थोड़ा बहुत जैसी भी भूख होगी मैं उसी हिसाब से बना दूंगी। और अभी जितनी भी सब्जी रखी थी मैंने फ़िलहाल कर ली है वो सारी फ्राई, क्योंकि फ्रिज में भी ज़्यादा लंबे समय की रखी हुई चीज़ों को नहीं खाना चाहिए। और तो सबसे पहले मैंने वो फ्राई करके, और जो किचन थी वो फैली पड़ी थी वो बर्तन वगैरह साफ़ करके, फ्रिज को ही साफ़ करने में काफ़ी समय लग गया था। और ये बर्तन वगैरह साफ़ करके मैं फिर जो हूँ देखती हूँ कि क्या करती हूँ। इतने में ही हो सकता है कि वो लोग आ जाएं। और पहले मैं इसको पूरा समेट देती हूँ। तो मैंने जो भी चीज़ें थी वो मैंने फ्राई करके एक तरफ लगा लगा कर रख दी हैं। और बहुत सारी चीज़ थी कि जैसे कि छोले थे, पनीर था, सुबह मैगी भी नहीं खाई गई थी पूरी तो वो मैगी भी रखी थी। और भाभी ने बहुत सारा उधर से पनीर रख दिया था कि दीदी बहुत सारा यहाँ पे भी बचा हुआ है, नहीं खाया जाएगा, तो वो भी काफ़ी हो गया था, यहाँ भी बना था। तो अभी फ़िलहाल मैं इन्हीं चीज़ों को सबको फ्राई करके अपनी किचन साफ़ कर देती हूँ, और जब ये आएंगे तब मैं पूछ कर इनसे तब बनाऊँगी। और अभी इतने में ही दक्ष और उसके पापा भी आ गए थे, और वो बता रहा था, कह रहा था कि दीदी अपनी दीदी के बारे में बता रहा था मुझसे। तो मैंने पूछा कि क्या खाना है, तो कह रहे हैं अभी दोनों ने बोल दिया था कि अभी हमें लोगों को भूख नहीं है। तो फ़िलहाल जो है मैं अपना सारा काम निपटा के इन चीज़ों को फ्राई करके मैं भी थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ। जब जिसको जैसी भूख होगी मैं तभी बना लूँगी। अगर कम भूख हुई तो आज सिर्फ मैं रोटी बनाऊँगी, और जितनी भी सारी सब्जी हैं पहले इनको यूटिलाइज़ करूँगी, क्योंकि कहाँ इतनी खाई जाती है, क्योंकि हम लोग तीन जन हैं, बहुत थोड़े से थोड़ी भी चीज़ बनाई जाती है तो वो भी बच जाती है।